Hello dear students, most welcome in your favourite channel Super 90 classes. प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम लाइफ प्रोसेस class 10th के सेकेंड लेक्चर पे वर्क करेंगे और आज की क्लास में हम समझेंगे एक्सक्रीशन एंड ब्लड सर्कुलेशन के कॉन्सेप्ट को। तो जब हम इस कॉन्सेप्ट को स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम ये चीज़ जानेंगे कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो आप देख सकते हैं आज की क्लास में ट्रांसपोर्टेशन एंड एक्सक्रीशन पे हमें प्रॉपर मैनर में वर्क करना है। तो गाइज हम स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर में। Human beings like other multicellular organisms need regular supply of food and oxygen etcetera. This function is performed by circulatory system और ट्रांसपोर्ट सिस्टम। एक सिंपल सा फंडामेंटल है, जितने भी आपके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, कोई भी एनिमल हो या ह्यूमंस हो, तो वहाँ पर उन्हें regular supply of food and oxygen की नीड होती है। बिना फूड एंड ऑक्सीजन की नीड के आप भी जानते हैं वो सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। तो प्रॉपर मैनर में उनको मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स को regular supply of food and oxygen की नीड होती है, क्योंकि इन्हीं से उन्हें एनर्जी मिलेगी और इन्हीं से फर्दर ब्रेकडाउन्स ऑफ फूड और जो भी प्रोसेसेस उनकी बॉडी में होने हैं वो होंगे। इसी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए सर्कुलेटरी सिस्टम या ट्रांसपोर्ट सिस्टम का यूटिलाइजेशन होता है। The circulatory system in human beings consist of a circulatory system in human beings consist of mainly three parts. A pumping organ that is heart, जो एक प्रेशर क्रिएट करता है और पूरी की पूरी बॉडी में एक फिक्स पैटर्न में ब्लड को क्या करता है, पंप करने का वर्क करता है। Second, blood vessels, arteries and veins, जो प्रॉपर मैनर में ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑर्गन्स तक ले जाना, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से ऑर्गन्स तक ले जाना और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑर्गन से हार्ट तक वापस ले आने का वर्क करती हैं। आप कह सकते हैं कि प्योर ब्लड को ये बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाएँगी एंड इम्प्योर ब्लड को ये बॉडी पार्ट से लेकर के हार्ट तक वापस लेकर के आएँगी। और फिर उसके बाद एक सर्कुलेटरी मीडियम होता है, यानी वो चीज़ जिसको ये one part to another part तक प्रोसीड करते हैं, जिसको हम बोलते हैं ब्लड और लिम्फ। तो चलिए हम इस पार्ट को स्टार्ट करते हैं। हम समझते हैं कि किस तरीके से ये प्रॉपर मैनर में वर्क करेगा। यहाँ पर आपको दिया जा रहा है नॉर्मल हार्ट का कॉन्फ़िगरेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये जान लेना ज़रूरी है कि यहाँ पर जो आपको कुछ सिंबल्स दिए जा रहे हैं वो क्या हैं। अब देखिए ये फिगर आपका जो दिया जा रहा है, यहाँ पर आपको ये प्रॉपर मैनर में इन्फीरियर वेना केवा दिया जा रहा है, ठीक है, आर्टेरियल स्पेक्ट्रम दिया जा रहा है, बट इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, ठीक है, पल्मोनरी वीन्स फ्रॉम लंग्स। सबसे पहले तो जानिए पल्मोनरी वीन्स का वर्क क्या होता है। तो एक चीज़ जानते रहिए कि जो पल्मोनरी वीन्स या पल्मोनरी आर्टरीज होती हैं, ये अदर आर्टरी से, पल्मोनरी आर्टरी जो होगी वो अदर आर्टरीज, आर्टरीज से अलग वर्क करती है, ठीक है। और जो आपके वीन्स होती हैं, पल्मोनरी वीन्स होती हैं, वो, आ, वीन्स की कंपैरिजन में अलग वर्क शो करती हैं। सबसे पहले हम इनके जनरल नेमिंग को समझ लेते हैं। जब इस नेमिंग को हम समझेंगे तो ए ओ आपको दिया गया जो बोला जाता है आओर्टा, पी ए जो दिया जा रहा है that stands for pulmonary artery, L A दिया जा रहा है लेफ्ट एट्रियम के लिए और आर ए राइट एट्रियम के लिए, एल वी आपका जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल है और आर वी आपका जो है वो राइट वेंट्रिकल के बारे में दिया जा रहा है। रेड कलर में आपका ऑक्सीजनेटेड रिच ब्लड होगा, ठीक है, और ब्लू कलर में आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा या ऑक्सीजन पुअर ब्लड होगा। अब समझिए, ऑक्सीजन को गेन करने के बाद एनर्जी के फॉर्म में हर एक बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाने का वर्क होता है। तो जो रेड कलर में आपको दिख रहे हैं, जो भी आपके वेन्स होते हैं, श्योरली वो क्या करेंगे आपके, वो प्रॉपर मैनर में प्योर ब्लड को बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाने का वर्क करेंगे। और जो आपको ब्लू पार्ट का पूरा का पूरा सब दिख रहा है, वहाँ पर जो आपको आर्टरीज मिलेंगी, श्योरली वो आर्टरीज डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी पार्ट से हार्ट तक पहुंचाने का वर्क करते हैं। फिर से आप एक बार समझिएगा, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से गेन करके बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाने का वर्क जो होता है वो वेन्स का होता है, आर्टरीज का होता है। और जो ब्लू पार्ट्स आपको दिख रहे हैं ये वेन्स का वर्क करते हैं, ठीक है, सॉरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी पार्ट से आ, पहुंचाने का वर्क करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको एक छोटा सा पार्ट भी दिया जा रहा है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे और कहाँ से आता है। तो आप देख सकते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट आर्ट्रियम में जाता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो लेफ्ट आर्ट्रियम में जाएगा और लेफ्ट आर्ट्रियम में जाने के बाद ये रिलैक्स्ड कंडीशन में होगा। लेफ्ट आर्ट्रियम जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो समझिए कॉन्ट्रैक्शन एंड कंप्रेशन, इसका मतलब एक पंपिंग हो रही है, जो क्या करेगा, लेफ्ट आर्ट्रियम रिलैक्स कंडीशन से जब कॉन्ट्रैक्ट कंडीशन में आएगा तो प्रेशर मिलेगा और प्रेशर से वो ब्लड कहाँ पर चला जाएगा आपका, लेफ्ट वेंट्रिकल में। और जैसे ही वो लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रॉपर मैनर में वो रिलैक्स्ड कंडीशन में होगा और जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट होगा बेटा, वो आगे की तरफ प्रोसीड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चीज़ को यहाँ पर दिया जा रहा है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का पार्ट क्या है, तो वाया आयोर्टा बॉडी पार्ट तक आप इसको पहुंचाते हैं ब्लड को। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी पार्ट से लेकर के किस तरीके से हार्ट तक पहुंचाई जाएगी, चलिए हम देखते हैं। जिस जिस प्रोसेस से आपने बॉडी पार्ट्स तक क्या किया था, यहाँ पर आपने देखा अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर कि लेफ्ट वेंट्रिकल में जाने के बाद वो थ्रो कर दिया जाता है बॉडी पार्ट्स तक लेकर के जाने के लिए। आप समझ सकते हैं यहाँ से उसको फर्दर क्या कर दिया जाता है, कॉन्ट्रैक्ट होगा तो रिलैक्स्ड कॉन्ट्रैक्ट का मतलब पंपिंग होगी तो बॉडी पार्ट्स तक ब्लड आपका प्रॉपर मैनर में चला जाएगा। लेकिन फिर उसी चीज़ को आप यहाँ पर देखिए, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ये वेना कैवा के through right atrium relaxed condition, then contract होगा तो फर्दर आगे प्रोसीड कर दिया जाएगा प्रेशर के थ्रू, राइट वेंट्रिकल में जाएगा, रिलैक्स्ड राइट वेंट्रिकल उसको कॉन्ट्रैक्ट करके लंग्स तक प्रोसीड करेगा और फिर उसके बाद उसको कहाँ पर भेज दिया जाएगा, आगे की तरफ प्रोसीड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस पार्ट पे प्रॉपर मैनर में समझाया गया। अब देखिए हमने यहाँ पर ब्लड के सर्कुलेशन को समझा कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड किस बॉडी पार्ट्स तक प्रॉपर मैनर में पहुँचते हैं, यहाँ से होते हुए ये कहाँ पर जाएँगे, बॉडी पार्ट्स तक, ठीक है। और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होगा वो किस तरीके से जाएगा और कहाँ पर जाएगा, इसको भी हम लोगों ने देखा। ये यहाँ से होते हुए प्रॉपर मैनर में ये यहाँ तक जाएगा, ठीक है, और हार्ट तक इस तरीके से आपका ये पहुँच जाएगा, ठीक है। अब देखिए चलते हैं हम ब्लड के कॉन्सेप्ट पे वर्क करते हैं। Blood is known as a fluid connective tissue, ठीक है। ये टिश्यूज को कनेक्ट करने का एक फ्लूइड मटेरियल मीडियम होता है। अब देखिए इसमें थ्री टाइप्स, टू टाइप्स के आपको, first one is solid component and second one is liquid component. अब सॉलिड कंपोनेंट में आपको सबसे पहले जो बताएगा वो होता है RBCs. What is mean of it? Red blood corpuscles. आप सभी लोग जानते हैं रेड ब्लड कार्पसल्स। हमारे ब्लड का कलर क्या होता है? रेड होता है। किसके रीजन से होता है? प्रेजेंस ऑफ हीमोग्लोबिन के रीजन से। और इसी में आपके आरबीसीज जो होते हैं वो क्या करते हैं? सर्वाइव करते हैं। Carries respect gas O2 and CO2, यानी ये क्या करते हैं? कैरियर का वर्क करते हैं। किसके लिए? O2 और CO2 के लिए। फिर आपको मिलता है ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक है। ब्लड प्लेटलेट्स क्या होते हैं आपके? हेल्प्स इन ब्लड क्लॉटिंग, यानी अगर कहीं पर कट जाए, किसी तरीके से कट हो जाए, तो कट होने के बाद बेटा ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड को निकलने से कौन रोकता है? तो आपका जो यहाँ पर प्लेटलेट्स होते हैं वो ब्लड की क्लॉटिंग करके ब्लड का निकलना बंद करते हैं। फिर आपको मिल रहा है WBC. What is mean by the WBC? Provide body defence by Engulfing the germ cells and producing antibodies. ये जो होते हैं बेटा, ये एक्सटीरियर बैक्टीरिया से फाइट करने का वर्क करते हैं। यानी आप कह सकते हैं कि आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज़ को डेवलप करते हैं जो एक्सटीरियर वायरसेस और बैक्टीरिया से फाइट करते हैं और आपकी बॉडी की जो है एंटी ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी को बढ़ाते हैं, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। लिक्विड कंपोनेंट में आपको प्लाज्मा दिया गया। Plasma, a yellow colour fluid contain 90% water and 10% organic substances like plasma protein, albumin, globulin, inorganic minerals, ions. ठीक है, यहाँ पर आपको बताया गया कि ये 90% वाटर कंटेन करता है और साथ ही साथ में 10% ऑर्गेनिक कंपाउंड आपका ये कंटेन करता है, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को कंटेन करता है। सेकेंड पार्ट आपको मिलता है लिम्फ क्या है। आपने देखा था कि, अ, कैरियर्स में जो आते हैं, कैरियर्स में ब्लड होते हैं और लिम्फ होता है। तो देखिए लिम्फ क्या है। A yellowish fluid escapes from the blood capillaries into intercellular spaces, contains less protein than blood. Yellow colour का एक सब्सटेंस, ठीक है, जो ब्लड कैपिलरीज में एस्केप कंडीशन में रहता है, into intercellular spaces contains less protein, ये प्रोटीन लेस कंटेन करता है, यानी ब्लड की कंपैरिजन में प्रोटीन का अमाउंट इसमें कम होगा। इंटरसेलुलर स्पेसेस में ये पाए जाते हैं और येलोइश कलर के फ्लूइड होते हैं। Lymph flows from tissue to be heart, assisting in the transportation and destroying the germs. Lymphs का वर्क जो होता है वो टिश्यू से हार्ट की तरफ प्रोसीड करते हैं और ट्रांसपोर्टेशन के मीडियम को कॉन्टिन्यूअस बनाने का वर्क करते हैं और साथ ही साथ में डिस्ट्रॉइंग the germs, germs जो मिलेंगे उनको डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं। अब देखिए ब्लड वेसल्स में आपको दो मिले, एक आर्टरीज मिली और एक आपको वीन्स मिली। Carries oxygenated blood from heart to body part except pulmonary artery. देखिए बेटा ये हमेशा जो होता है आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कंटेन करेगी, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी एक्सेप्शनल केसेस में होगी, ये हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कंटेन करती है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से बॉडी पार्ट की तरफ, हार्ट से बॉडी पार्ट की तरफ ये प्रोसीड करेंगे, और जो आपके वीन्स होंगे ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी पार्ट से हार्ट की तरफ लेकर के जाएँगे, एक्सेप्टिंग पल्मोनरी वीन। अब यहाँ पर देखिए आल्सो कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूटिंग वेसल, क्यों? क्योंकि ये ब्लड को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं all over the body, and this is called the collecting vessel because ये कलेक्ट कर रहा है ब्लड को, इम्प्योर ब्लड को कलेक्ट करने का वर्क करता है। ये थिक एंड इलास्टिक होता है और ये thin, thick and less elastic होता है। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट पे हम चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट आपको जो दिया जा रहा है that is transportation in plants. चलिए बहुत अच्छे से समझते हैं इस चीज़ को हम। There are two main Conducting pathways in plants. देखिए ट्रांसपोर्टेशन जो प्लांट्स में होगा वो टू मीडियम से हो सकता है, एक जाइलम से और एक फ्लोएम से। चलिए दोनों को हम देखते हैं। Carries water and minerals from root to the other part of the plant. बेटा ये जड़ से चीज़ों को लेता है और ऊपर के पार्ट तक प्रोसीड करने का वर्क करता है। और फ्लोएम जो होता है ये फोटोसिंथेसिस से मिले हुए पार्ट को आप एरो के थ्रू समझ सकते हैं। जाइलम नीचे से सभी चीज़ों को ऊपर की तरफ लेकर के जाएगा जिसमें वाटर एंड मिनरल्स मेन होंगे, और जो फ्लोएम होगा वो फूड को फोटोसिंथेसिस जो भी मिला वो अपवर्ड से डाउनवर्ड डायरेक्शन में लाएगा। तो वही बताया जा रहा है, carriers carries water and minerals from roots through other part of the plants and carries product of photosynthesis from leaves to other part of the plant. ठीक है, no energy is used, practically कोई भी एनर्जी यूज नहीं होती है और यहाँ पर एनर्जी का एटीपी के फॉर्म में यूटिलाइजेशन होता है। Transpiration is process of loss of water as vapour from the aerial parts of the plants. ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो आपके वाटर होता है प्लांट्स के पास वो वेपर के फॉर्म में कॉन्जिक्यूटिवली क्या होता रहता है, चेंज होता रहता है और बाहर की तरफ निकलता रहता है। अब देखिए फंक्शंस क्या हैं। Absorption and upward movement of water and minerals by the creating pull. ठीक है, ये किसका वर्क है, जाइलम का वर्क है। ये क्या करते हैं, ये अपवर्ड पुल को जनरेट करेंगे और उस पुल की हेल्प से सभी चीज़ों को ऊपर की तरफ प्रोसीड करेंगे। सभी चीज़ों का मतलब क्या रहा, सभी चीज़ों का मतलब वाटर एंड मिनरल से रहा। Helps in temperature regulation in plant, water and minerals की हेल्प से ही ये टेम्परेचर को भी रेगुलेट करने का वर्क करते हैं। Transport of food from leaves to different parts of plants is called the translocation. काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, ट्रांसलोकेशन की डेफिनेशन बच्चों अक्सर पूछ ली जाती है आपसे। तो जब फूड को लीव से गेन करके बॉडी के या प्लांट बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाया जाता है, then that process is known as translocation. Okay, we are proceeding further in next part, that is the excretion. आप देख सकते हो प्रोसेस ऑफ रिमूवल और harmful metabolic waste from the body. Harmful metabolic, यहाँ पर एक प्रॉपर फिगर आपको दिया जा रहा है, आप इस फिगर को चाहें तो इसका स्नैपशॉट लेकर के प्रॉपर मैनर में बाद में समझ भी सकते हैं बच्चों, जिसमें आपको बताया जा रहा है कि किस तरीके से क्या चीज़ें होंगी। तो चलिए देखते हैं। The process of removal of harmful metabolic waste from the body, इसी को बोलते हैं एक्सक्रीशन। यानी हार्मफुल मेटाबॉलिक वेस्टेज जो होते हैं उनको बॉडी से एक्सक्रीट करना ही होता है, बाहर निकालना ही होता है excretion. Excretory system of human beings includes a pair of kidney, a urinary bladder, a pair of ureter, a urethra. यहाँ पर ये चार पार्ट आपको दिए जा रहे हैं, इनको कंटेन करता है। अब urine produced in kidney passes through the ureters. Kidney में जो आपको मिला हुआ है ये यूरेटर के थ्रू पास किया। आप देख पा रहे हो ये जो पतली पाइप्स दिख रही हैं ये यूरेटर हैं, और किडनी में बेटा जो प्रॉपर मैनर में यूरिन प्रोड्यूस होगी वो पास कर दी जाएगी ureter into the urinary bladder. Urinary bladder में आकर के ये कलेक्ट हो जाएगा, where it is stored until it is release through the urethra, और यूरेथ्रा के थ्रू इसको बाहर की तरफ रिलीज कर दिया जाएगा। फिर से आप देख सकते हैं यहाँ पर किडनी में यूरिन का प्रोडक्शन हुआ, यूरेटर के थ्रू इसे पास किया गया कहाँ तक के लिए, यूरिनरी ब्लैडर में। यहाँ पर स्टोर होगा, यहाँ से भी आइए स्टोर होगा, और फिर उसके बाद यूरेथ्रा के थ्रू इसको क्या कर दिया जाएगा, बाहर। तो एक सिंपल सा आपको लिस्ट मिला, किडनी से यूरेटर से होते हुए यूरेथ्रा में आ, आ, यूरिनरी ब्लैडर में आएगा, किडनी से यूरेटर में होते हुए यूरिनरी ब्लैडर में आएगा, और यूरिनरी ब्लैडर में कलेक्ट करके यूरेथ्रा के थ्रू रिलीज कर दिया जाएगा। नेक्स्ट आपको है the purpose of making urine, it is to filter up waste product from the blood. जो यूरिन बनाने का मेन पर्पस होता है, इसका मेन पर्पस है filter out waste products from the blood. Blood से जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, जो यूरिया वगैरह बन जाता है, urea which is produced in liver, liver में यूरिया का प्रोडक्शन होता है। यूरिया का formula N S two C O N S two होता है, आप सभी जानते हैं, ठीक है। फर्स्ट आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड था जिसे हम लोगों ने लैब में प्रिपेयर किया था, ह्यूमंस ने लैब में प्रिपेयर किया था। तो एक अच्छा क्वेश्चन ये भी बनता है, the first organic compound which is prepared in laboratory, that is the, that is the urea, urea formula होता है N S two C O N S two. तो यहाँ पर बताया जाता है कि ब्लड को फिल्टर करने के बाद जो वेस्ट, वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें अलग करके क्या कर दिया जाता है, लीवर में, लीवर में जो यूरिया प्रोड्यूस हो रहा है उस तरीके के वेस्ट प्रोडक्ट को, अ, अलग कर लिया जाता है, और यही यूरिन बनाने का मेन पर्पस है। Each kidney has large number of filtration units called the nephrons. यहाँ पर आप देख रहे हैं आपको किडनी के अंदर नेफ्रॉन्स मिलते हैं, और वो नेफ्रॉन्स क्या करते हैं, नेफ्रॉन्स प्रॉपर मैनर में क्या करेंगे, एक छोटा सा वर्क करते हैं, वो फिल्ट्रेशन का वर्क करते हैं, ठीक है ना, वो फिल्ट्रेशन का वर्क करेंगे। फिर उसके बाद urine formation involves three step, three step वहाँ पर होता है। Each kidney has large number of filtration units called nephrons. The urine formation involves three steps, three steps होते हैं। First ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन होता है जिसमें नाइट्रोजन वेस्टेज को glucose, water, amino acid filter from the blood into Bowman capsules of the nephron. इसमें आपको बताया जा रहा है कि nitrogen wastage, glucose, water, amino acids को फिल्टर किया जाता है ब्लड से, ठीक है। बोमैन कैप्सूल्स ऑफ नेफ्रॉन होते हैं और उन्हीं की हेल्प से इनको हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। दूसरा दिया गया है tubular reabsorption. Now useful substances from filtration are reabsorbed back by the capillaries surrounding the nephron. आपको बताया जा रहा है कि जो यूजफुल सब्सटेंसेस उसमें कुछ फिल्टर हो चुके हैं उन्हें फिर से एब्जॉर्ब किया जाता है कैपिलरीज के थ्रू जो कि नेफ्रॉन की सराउंडिंग में होंगे। और थर्ड पार्ट होता है secretion, extra water salt are secreted into the tubules which open up into the collecting ducts and then into the ureter. यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो एक्स्ट्रा वाटर एंड सॉल्ट होता है उनको जो है कलेक्ट कर लिया जाता है collecting ducts then into the ureter, ठीक है। फिर उसके बाद आपको दिया गया है haemodialysis. The process of purifying blood by an artificial kidney is known as kidney failure patient, ठीक है। It is meant for the, यहाँ पर देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हीमोडायलिसिस आपको दिया जा रहा है। हीमोडायलिसिस क्या होता है, किडनी फेलियर के पेशेंट के लिए, ठीक है। Process of purifying blood by an artificial kidney, ये क्या होता है आपका हीमोडायलिसिस बोला जाता है। तो आपसे अगर पूछा जाता है what is mean by the haemodialysis, तो आप प्रैक्टिकली बता सकते हो the process of purifying blood by artificial kidney is called the haemodialysis, it is used for the kidney failure patient. अब देखिए एक्सक्रीशन इन प्लांट्स, प्लांट्स में oxygen, C O two and H two आपको पहले ये बताया जा चुका है, थ्रू स्टोमेटा के थ्रू उनको क्या किया जाता है, बाहर की तरफ प्रोसीड किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए अदर वेस्टेज में be stored in leaves, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हाँ गाइज, तो यहाँ पर देखिए जब आप इस पार्ट को लेकर आगे बढ़ रहे हैं तो क्या मिल रहा है आपको, एक्सक्रीशन इन ह्यूमंस आपने देख लिया। एक्सक्रीशन इन ह्यूमंस के बाद जब आप आगे चलते हैं तो अदर वेस्टेज में be stored in leaves, bark etcetera which from the plant excrete some waste into the soil around them, gum, resin. हाँ, यहाँ पर ये थोड़ा सा पार्ट आपको जो दिया जा रहा है ये एक्सक्रीशन इन प्लांट से रिलेट कर रहा है, इसको हम लोग अदर लेक्चर्स में लेकर के चलेंगे। यहाँ पर आपको एक्सरसाइज पे वर्क कराया जा रहा है, ठीक है। अब देखिए जो भी आपने पढ़ रखा है पिछले पार्ट में या कहीं पर भी, ठीक है, फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट में आपने जो भी चीज़ें पढ़ रखी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको ट्रांसपोर्टेशन के बारे में बताया गया था प्लांट्स के और उसी से रिलेट कर रहा है आपका ये पार्ट। अदर वेस्ट में be stored in leaves, Bark etcetera which fall from the plant. यानी कि ये बेटा क्या होते हैं, स्टोर कर लिए जाते हैं और फर्दर प्लांट से रिलीज कर दिए जाते हैं। इस पर हम लोग वर्क करेंगे। यहाँ पर आपको क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। State one difference between autotrophic and heterotrophic mode of nutrition. ये सारे क्वेश्चंस जो हैं बेटा वो आपके प्रैक्टिकल मैनर में बिलोंग कर रहे हैं, कहाँ से? सीबीएसई की बोर्ड एग्जामिनेशन से। तो आप इन सभी क्वेश्चंस को प्रॉपर मैनर में कवर कर लेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, state one difference between autotrophic and heterotrophic mode of nutrition. What will happen to the plant if xylem is removed? अगर जाइलम रिमूव कर दिया जाए तो क्या प्रॉब्लम आएगी? What is the role of saliva in digestion of the food? Saliva का क्या रोल है? सलेवरी ग्लैंड से जो रिलीज होता है आप सभी को पता है। Name the tissue that transport water and minerals in plant. आप सभी को पता है जाइलम होता है, ठीक है ना। What is the role of acid in our stomach? Stomach जो होता है, स्टमक में एसिड प्रोड्यूस होता है, आप सभी को पता है। एच सी एल जो ब्रेक डाउन ऑफ फूड में पार्ट लेता है, तो इन चीज़ों को। What is emulsification? ठीक है, हायर कार्बोहाइड्रेट पार्टिकल्स को लोअर में ब्रेक करने का प्रोसेस जो होता है इमल्सिफिकेशन होता है। Name the organelles in which photosynthesis occur. Next, name the largest artery in human body. Define transpiration. What is the structural and functional unit of kidney is called. यहाँ पर देखिए ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके यहाँ पेपर में पूछे गए हैं। शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस पे हम चलते हैं। How is small intestine digest sorry design to absorb digested food. What are stomata? Draw available diagram. हमने इस पे अच्छे से वर्क किया था फर्स्ट लेक्चर में। Write the equation for the process of breakdown of glucose in cell, presence of oxygen में और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। Write the difference between inhalation and exhalation. List three events which occur during photosynthesis. How does transpiration helps in upward transport of the substances. Name the organelle in which photosynthesis occur. This question is repeated, but वहाँ पर आपका वेरी शॉर्ट में था और यहाँ पर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में है। Name the largest artery in the human body. Define the transpiration. Next part पे चलते हैं। What are the structural unit of kidney called? Very good, अच्छा क्वेश्चन है। आप सभी लोग इन सभी चीज़ों को प्रॉपर मैनर में कवर करेंगे। Explain the process of digestion of food in mouth, stomach and small intestine in human body. Draw available diagram. आपको एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि कभी भी बोर्ड के पेपर में फिगर ड्रा आउट करने के लिए नहीं आता है। फिगर दिया गया होता है, उसमें ए बी सी डी करके नेम्स दिए गए होते हैं और उनको आइडेंटिफाई करके उनके मेन फंक्शंस को लिखना होता है। Draw a diagram showing human respiratory system. Label the following parts: larynx, trachea, bronchus and lungs. तो गाइज यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें हम लोगों ने बताई। आपका ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हुआ। इस चैप्टर के छोटे-छोटे पार्ट्स को हम जो है आगे लेकर के वीडियोस बनाते रहेंगे, आपके कॉन्सेप्ट्स पे वर्क करते रहेंगे। और अभी अगला लेक्चर आप लोगों का जो होगा I hope so कि वो आपके क्वेश्चन एंड आंसर से रिलेटेड होगा। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यहाँ पर हमने फर्स्ट चैप्टर को बहुत ही फ्लो चार्ट के मेथड से प्रॉपर मैनर में एक्सप्लेन करके आप लोगों के सामने रिप्रेजेंट कर दिया। If you like the video please like the video. अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और।